Hello friends, welcome again to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं hyundai i20 की जो 2021 में प्राइस इंक्रीज हुई है उसके बारे में। 2021 में hyundai i20 की लगभग 10 से पंद्रह हज़ार रुपये तक प्राइस इंक्रीज हुई है, जो कि मैं आपको आज के वीडियो में बताने वाला हूँ। आज के वीडियो में पूरे ऑल वेरिएंट्स की अलग अलग प्राइस और प्राइस डिफरेंस के बारे में बताने वाला हूँ आज के वीडियो में मैं आपको। तो वीडियो पूरा देखना और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही देना। और यहाँ पे मैंने सभी मॉडल्स की प्राइसिंग लिख रखी है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे राउंड फिगर करके किया है। अगर यहाँ पे सौ रुपये कम थे तो मैंने सौ रुपये बढ़ा दिए है, क्योंकि यहाँ पर ऐसे आंकड़े आपको समझ में अच्छी तरह से आएंगे। और वैसे मैं बताऊंगा कि छः लाख उन्यासी हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, तो वो आपको समझ में आने में प्रॉब्लम होगी, इसीलिए मैंने उनको हटाकर राउंड फिगर कर दिया है। तो ये जो भी मैं प्राइस डिफरेंस बता रहा हूँ इसमें सौ दो सौ रुपये तक प्राइस डिफरेंस आ सकता है, तो उसको आप इग्नोर करना, क्योंकि इतना तो आ ही जाता है और मैंने वो राउंड फिगर कर दिया उसकी वजह से भी आ जाएगा। तो मैं आपको सभी वेरिएंट्स के ऊपर बताऊंगा और मैंने लिख इसलिए रखा है क्योंकि अगर मैं याद करके बताऊंगा तो हो सकता है कि किसी ना किसी वेरिएंट की प्राइसिंग में या वेरिएंट को बोलने में गलती कर दूं, क्योंकि इतना सारा एक साथ तो मैं बोल नहीं सकता और वैसे ज़्यादा कट लगा कर बोलूँगा तो उसमें ज़्यादा परेशानी होगी, इसलिए मैंने इन सभी को लिख रखा है और आप भी आराम से पढ़ सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे hyundai i20 2020 की प्राइसिंग है और यहाँ पे 2021 की प्राइसिंग और यहाँ पे डिफरेंस है और यहाँ पर आपको वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं। hyundai i20 में आपको मैग्ना, स्पोर्ट्स, एस्टा और एस्टा और यहाँ पे चार वेरिएंट्स वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं, जिसमें कि आपको ये सब इंजन ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं और ट्रांसमिशन देखने को मिल जाते हैं। इन सभी यानी कि मैग्ना, स्पोर्ट्स और एस्टा और एस्टा में आपको एक चीज़ कॉमन मिलेगी, जो कि है मैनुअल ट्रांसमिशन पेट्रोल, यानी 1200 सीसी पेट्रोल मैनुअल ट्रांसमिशन वाला आपको सभी में मिल जाएगा। जैसा कि यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर, यहाँ आपको ये इंजन ऑप्शन आपको सभी में मिल जाएगा और बाकी आपको डिफरेंस मिलता रहेगा। डीजल वाला भी आपको सभी में नहीं मिलेगा, टर्बो वाला भी आपको सभी में नहीं मिलेगा। तो अभी मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं मैग्ना के बारे में। तो ये मैग्ना में आपको सबसे पहले मिलता है 1200 सीसी पेट्रोल मैनुअल ट्रांसमिशन में, जिसकी 2020 में प्राइसिंग थी छः लाख अस्सी हज़ार रुपये और 2021 में प्राइसिंग हो गई छः लाख पिचासी हज़ार रुपये और इसमें पाँच हज़ार रुपये का डिफरेंस हो गया। पाँच हज़ार रुपये इसकी प्राइस बढ़ चुकी है 2021 में, अगर आप अभी लेने जाओगे तो। और यहाँ पे इसमें सेकंड मिलता है मैग्ना में आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन है, जिस जिसकी प्राइस 2020 में थी आठ लाख बीस हज़ार रुपये और यहाँ पे 2021 में हो गई आठ लाख इक्कीस हज़ार रुपये, यानी कि हज़ार रुपये बढ़ चुके हैं।
सेकंड मॉडल है इसका स्पोर्ट्स मॉडल, जिसमें कि आपको चार ट्रांसमिशन देखने को मिलते हैं। फर्स्ट है 1.2 लीटर मैनुअल ट्रांसमिशन पेट्रोल में, जिस, जिसकी प्राइस 2020 में थी सात लाख साठ हज़ार रुपये और 2021 में हो गई सात लाख सत्तर हज़ार रुपये और इसमें दस हज़ार रुपये बढ़ चुके हैं। और ऐसा ही सी वी टी में हुआ है, जैसे कि बारह सौ C C petrol C V T automatic में आठ लाख साठ हज़ार रुपये दो हज़ार बीस में इसकी प्राइसिंग थी और दो हज़ार इक्कीस में इसकी प्राइसिंग हो गई आठ लाख सत्तर हज़ार रुपये, यानी कि दस हज़ार रुपये इसमें भी बढ़ चुके हैं। और यहाँ पे one litre turbo petrol I M T में आठ लाख अस्सी हज़ार रुपये दो हज़ार बीस में इसकी प्राइसिंग थी और आठ लाख इक्यासी हज़ार रुपये इसकी प्राइसिंग हो चुकी है दो हज़ार इक्कीस में और इसमें एक हज़ार रुपये का डिफरेंस आ चुका है, यानी एक हज़ार रुपये इसकी प्राइस दो हज़ार इक्कीस में इंक्रीज हो चुकी है। इसका लास्ट इंजन ऑप्शन मिलता है स्पोर्ट्स में 1.5 लीटर डीजल मैनुअल ट्रांसमिशन में और इसकी प्राइसिंग नौ लाख रुपये थी 2020 में और 2021 में इसकी प्राइसिंग हो गई नौ लाख एक हज़ार रुपये, यानी एक हज़ार रुपये बढ़ गए। तीसरा मॉडल है एस्टा। एस्टा में आपको चार मॉडल्स देखने को मिलते हैं, जैसा कि यहाँ पे फर्स्ट है 1.2 लीटर पेट्रोल मैनुअल ट्रांसमिशन, इसकी प्राइसिंग थी आठ लाख सत्रह हज़ार रुपये जब ये लॉन्च हुई थी 2020 में और 2021 में हो गई इसकी प्राइसिंग आठ लाख अस्सी हज़ार रुपये, यानी कि दस हज़ार से बढ़ गई। और इसी प्रकार 1.2 लीटर पेट्रोल सीवीटी में ऑटोमेटिक के साथ हुआ है, नौ लाख सत्तर हज़ार रुपये इसकी प्राइसिंग थी 2020 में और नौ लाख अस्सी हज़ार रुपये प्राइस हो गई इसकी 2021 में, यानी कि दस हज़ार रुपये प्राइस बढ़ चुकी है 2021 में अगर आप लेने जाओगे तो एस्टा मॉडल की। अगला वेरिएंट है one litre turbo petrol IMT variant, जिसमें कि 2020 में इसकी प्राइसिंग थी नौ लाख नब्बे हज़ार रुपये और 2021 में हो गई नौ लाख इक्यानवे हज़ार रुपये, यानी कि एक हज़ार रुपये से इसकी प्राइस बढ़ चुकी है। अगला वेरिएंट है one litre turbo petrol DCT और यहाँ पे आपको इसकी प्राइसिंग 2020 में देखने को मिलती थी दस लाख सड़सठ हज़ार रुपये और 2021 में हो गई दस लाख अड़सठ हज़ार रुपये, यानी कि एक हज़ार रुपये का डिफरेंस आ गया। यहाँ पर आपको डीजल इंजन देखने को मिलता है मैग्ना स्पोर्ट्स और एस्टा ऑप्शनल में। यहाँ पे आपको एस्टा में डीजल ऑप्शन नहीं देखने को मिलेगा। ये जो सभी मैं प्राइस आपको बता रहा हूँ ये है एक्स शोरूम दिल्ली की प्राइस है और वैसे लगभग सभी सिटीज़ में आपको सेम ही एक्स शोरूम कीमत देखने को मिलेगी, लेकिन ये ऑन रोड प्राइस नहीं है। ऑन रोड प्राइस आप अपने नियर Hyundai डीलरशिप से बात करके पता कर सकते हैं या आप ऑनलाइन भी सर्च कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऑन रोड प्राइसिंग के बारे में बात करूँ कि ऑन रोड प्राइस कैसे निकालते हैं, तो उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना सकता हूँ। अगर आप कहो तो आप चुटकियों में ऑन रोड प्राइस निकाल सकते हैं किसी भी कार का, वो भी एक, एक दो वेबसाइट के ज़रिए ही। तो अगर आप चाहते हो तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा, आप कमेंट कर देना।
तो यहाँ पे अब टॉप मॉडल है एस्टा ऑप्शनल, जो कि 1200 सीसी मैनुअल ट्रांसमिशन में इसकी 2020 में प्राइस थी नौ लाख बीस हज़ार रुपये और यहाँ पे 2021 में हो गई नौ लाख तैंतीस हज़ार रुपये। इसकी प्राइसिंग सबसे ज़्यादा बढ़ी है, जैसा कि आप देख सकते हैं तेरह हज़ार रुपये इसकी प्राइस बढ़ चुकी है। जो कि आप सामने ये कार देख रहे हो, ये इसी मॉडल है, यही मॉडल है। यहाँ पे आपको 1.2 लीटर पेट्रोल मैनुअल ट्रांसमिशन देखने को मिलता है और ये भी मैनुअल ट्रांसमिशन ही है। तो इसकी प्राइस सबसे ज़्यादा बढ़ चुकी है तेरह हज़ार रुपये तक। अगला वेरिएंट है one litre turbo petrol DCT extra optional में। तो यहाँ पे इसकी प्राइस 2020 में थी ग्यारह लाख अट्ठारह हज़ार रुपये और 2021 में हो गई इसकी प्राइस ग्यारह लाख उन्नीस हज़ार रुपये, यानी हज़ार रुपये बढ़ चुकी है। और अब इसका लास्ट वेरिएंट है 1.5 डीजल इंजन, यानी कि 1500 सीसी में डीजल मैनुअल ट्रांसमिशन में। इसकी प्राइस 2020 में थी दस लाख साठ हज़ार रुपये और 2021 में हो गई दस लाख इकसठ हज़ार रुपये और इसकी प्राइस एक हज़ार रुपये। अगर आपको इतना वीडियो देखने के बाद समझ में आया है तो आप पता लगा सकते हैं कि मैनुअल ट्रांसमिशन की प्राइस सबसे ज़्यादा बढ़ी है और यहाँ पे टर्बो की और डीजल डीजल की सबसे कम बढ़ी है, लगभग हज़ार रुपये, सभी में हज़ार रुपये बढ़ी है टर्बो और डीजल में, जैसा कि आप देख सकते हैं टर्बो टर्बो यहाँ पे हज़ार रुपये बढ़े है इसमें और इसमें भी टर्बो और डीजल में हज़ार हज़ार रुपये बढ़े है और इसमें भी डीजल में लगभग हज़ार रुपये बढ़े है, मैगना में भी, स्पोर्ट्स में भी हज़ार हज़ार रुपये बढ़े है टर्बो और डीजल में, एस्टा में भी टर्बो और डीजल में हज़ार हज़ार रुपये बढ़े है और यहाँ पे एस्टा ओ में भी टर्बो और डीजल में लगभग हज़ार हज़ार रुपये बढ़े है। सबसे ज़्यादा प्राइसिंग बढ़ी है यहाँ पे आपको मैनुअल ट्रांसमिशन में और सीवीटी ऑटोमेटिक में, जैसा कि यहाँ पे सीवीटी ऑटोमेटिक है, स्पोर्ट्स मॉडल में आपको सीवीटी ऑटोमेटिक देखने को मिलता है, यहाँ पे इसमें दस हज़ार बढ़ गए और यहाँ पे एस्टा में भी सीवीटी ऑटोमेटिक में दस हज़ार बढ़ गए। तो सबसे ज़्यादा प्राइसिंग बढ़ी है यहाँ पे सीवीटी ऑटोमेटिक और मैनुअल में। और यहाँ पे जो आप यहाँ पर ये कार देख रहे हो, ये है एस्टा ऑप्शनल मैनुअल ट्रांसमिशन, यानी कि ये मैनुअल ट्रांसमिशन है और ये मैंने नौ नौ लाख बीस हज़ार रुपये एक्स शोरूम प्राइस से ख़रीदा था और इसकी प्राइसिंग अब हो चुकी है नौ लाख तैंतीस हज़ार एक्स शोरूम, यानी कि तेरह हज़ार रुपये से बढ़ चुकी है। तो आज के वीडियो में बस यही था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और वीडियो को बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लग गई, जैसा कि आप देख सकते हैं कि पहले मैंने सभी प्राइसिंग को यहाँ पे कॉपी में लिखा है और बाद में आपको बताया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.